Guys, Avengers Endgame Marvel Studios की एक ऐसी movie है जिसका हम सभी ने बेसब्री से इंतजार किया था, लेकिन अब उसी के रिलीज के साथ हमारे सामने कुछ ऐसे questions खड़े हो चुके हैं जिनमें से हर एक का एग्जैक्ट आंसर दे पाना काफ़ी मुश्किल है। और फैंस की इसी प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए अब खुद रूसो ब्रदर्स ने ही कई questions का आंसर कर दिया है। सो वो क्वेश्चन और उनके आंसर क्या हैं, आज की इस वीडियो में हम यही जानेंगे। लेकिन शुरू करने से पहले आपको एक स्पॉइलर वार्निंग, क्योंकि इस वीडियो में हम movie की कई डिटेल्स के बारे में बात करेंगे। तो चलिए अब बिना किसी देर के आज की इस अमेजिंग वीडियो को शुरू करते हैं। सो क्वेश्चन नंबर 1, क्यों iron man को ही स्नैप करनी पड़ी? क्या टोनी की जगह thor, स्टार लॉर्ड या captain marvel नहीं हो सकती थी? क्योंकि इन कैरेक्टर्स ने पहले भी इन्फिनिटी स्टोन्स की पावर को हैंडल किया है। तो इसके जवाब में रूसोज ने कहा, thor इस movie में ऐसा नहीं कर सकता था और सिर्फ hulk इतना स्ट्रॉन्ग था जो बिना मरे स्नैप कर पाए। रही बात captain marvel की, तो उसके बारे में हमें अभी तक श्योर नहीं है कि वो भी सभी इन्फिनिटी स्टोन्स की पावर को एक साथ हैंडल कर पाती कि नहीं। और iron man को हमने स्नैप करने के लिए इसलिए चुना क्योंकि उस टाइम thanos के सबसे करीब वही था। यहाँ तक कि डॉक्टर स्ट्रेंज ने जितनी भी रियलिटीज infinity war में देखी थी उन सभी में iron man ही एक ऐसा कैरेक्टर है जो हर बार thanos के सबसे करीब था। Question number 2, infinity war और एंड गेम दोनों में ही हीरोज ने thanos से गॉन्टलेट को छीनने की कोशिश की थी। सो डॉक्टर स्ट्रेंज ने उस टाइम क्यों नहीं thanos के हाथ को सीधा अपनी पावर से काट दिया? तो इसके जवाब में रूसोस ने कहा, thanos की स्किन लगभग इम्पेनिट्रेबल थी और हमें यह नहीं पता कि डॉक्टर स्ट्रेंज भी उसके हाथ को अपनी पावर से काट पाते कि नहीं। अगर वो ऐसा करने में फेल हो जाते तो thanos की स्नैप तो फिर भी हो जाती। और डॉक्टर स्ट्रेंज ने इस प्रॉब्लम को अपनी मल्टीपल रियलिटी में पहले ही टेस्ट करके देख लिया था। क्वेश्चन नंबर 3, क्या thor सच में मोटा हुआ था या फिर वो इफेक्ट सीजी यानी कंप्यूटर जनरेटेड था? इस पर रूसोस ने कहा, वो पूरा सीजी का कमाल था। thor ने बहुत कुछ खो दिया था और वो 5 सालों से इसी रिग्रेट में था कि वो thanos को स्नैप करने से नहीं रोक पाया और इसका जिम्मेदार वो सिर्फ खुद को ही मानता है। क्वेश्चन नंबर 4, क्या सोल स्टोन को वापस करने पर सैक्रिफाइस सोल वापस आ सकती है? तो इस पर रूसोस ने कहा, नहीं, ये प्रोसेस रिवर्स नहीं हो सकती। अगर सोल स्टोन को एग्जैक्टली उसी जगह और उसी टाइम में वापस रख भी दिया जाए तो वो मर चुका पर्सन वापस नहीं आएगा, इसलिए black widow अब हमेशा के लिए जा चुकी है। क्वेश्चन नंबर 5, जब captain america सोल स्टोन को वापस करने वॉरमीर पर गए होंगे तो रेड स्कल और उनके बीच क्या हुआ होगा? इस पर रूसोस ने कहा, रेड स्कल ने सोल स्टोन को उसकी जगह रख दिया होगा और उसके और captain america के बीच प्रोबेबली कोई फाइट नहीं हुई होगी। और सोल स्टोन को वापस रखने के बाद रेड स्कल अगले स्टोन सीकर का वही इंतजार करेगा, क्योंकि रेड स्कल अब एक डिफरेंट एंटिटी है जो अब सिर्फ सोल स्टोन के गार्ड की तरह काम करता है। क्वेश्चन नंबर 6, infinity war में thanos ने मर चुके विजन को टाइम स्टोन से दोबारा जिंदा कर दिया था और इस वजह से कोई अल्टरनेट रियलिटी भी क्रिएट नहीं हुई थी, तो क्यों iron man को भी एंड गेम में टाइम स्टोन की हेल्प से बचाया नहीं गया? सो इस पर रूसोस ने कहा, एंड गेम में ऐसा नहीं हुआ क्योंकि अगर आप iron man को टाइम स्टोन से दोबारा जिंदा करने की कोशिश करेंगे तो उससे thanos की जीत हो जाएगी। और डॉक्टर स्ट्रेंज ने जितनी भी रियलिटीज देखी थी उन सभी में iron man का सेक्रीफाइस जरूरी था। क्वेश्चन नंबर 7, thanos कैसे अपनी पूरी की पूरी आर्मी को फ्यूचर में ले आया? इस पर रूसोस ने कहा, thanos की आर्मी में एबनी मॉ नाम का एक काफी पावरफुल जादूगर है और खुद thanos भी एक जीनियस है, तो दोनों ने ही पिम पार्टिकल्स को रिवर्स इंजीनियर किया और बहुत ज़्यादा अमाउंट में पिम पार्टिकल्स को बनाकर अपनी पूरी की पूरी आर्मी को फ्यूचर में ले आए। क्वेश्चन नंबर 8, क्या एंड गेम में 5 सालों तक स्कूल और कॉलेज बंद हो चुके थे क्योंकि पीटर पार्कर और उसके फ्रेंड्स अभी भी उसी स्कूल में जा रहे हैं जिसमें वो 5 साल पहले थे? तो उस पर रूसोस ने कहा, जो लोग thanos की स्नैप के कारण डस्ट बन चुके थे उनके लिए 5 साल सिर्फ एक छोटी सी नींद जैसे थे और उनकी एज नहीं बढ़ी। यहाँ तक कि उन्हें तो यह भी नहीं पता कि 5 साल बीत चुके हैं सिर्फ डॉक्टर स्ट्रेंज को छोड़कर, क्योंकि उन्होंने टाइम में देख लिया था कि जब वो डस्ट बनकर वापस उठेंगे तो तब तक 5 साल बीत चुके होंगे। और रही बात पीटर पार्कर और उसके फ्रेंड्स की, तो वो भी स्नैप का शिकार थे। हालांकि जो लोग स्नैप के कारण डस्ट नहीं बने थे वो अब तक कॉलेज में पहुंच चुके होंगे। क्वेश्चन नंबर 9, क्या होता अगर वो माउस क्वांटम मशीन का बटन दबाता ही नहीं, और क्या माउस का बटन दबाना एक कोइंसिडेंट था? तो इस पर रूसोस ने कहा, हाँ वो एक कोइंसिडेंट था और उसी माउस की वजह से यूनिवर्स बच पाया। लेकिन infinity war में डॉक्टर स्ट्रेंज के देखे हुए फ्यूचर्स में से कुछ ऐसे फ्यूचर्स भी थे जिनमें उस माउस ने बटन दबाया ही नहीं, जिसकी वजह से उस रियलिटी में avengers हार गए। क्वेश्चन नंबर 10, movie की एंडिंग में लोहे के पीटने की आवाज़ थी, तो वो एक्चुअल में था क्या? इस पर रूसोस ने कहा, वो iron man को एक आखिरी गुड बाय करने के लिए किया गया था। क्वेश्चन नंबर 11, iron man 3 से उस बच्चे यानी हार्ली को टोनी के फ्यूनरल में शामिल करने का क्या मकसद था? इस पर रूसोस ने कहा, हमें फील हुआ कि हार्ली को भी iron man के फ्यूनरल में होना चाहिए और क्या पता वो बच्चा फ्यूचर में दोबारा दिख जाए। तो गाइस ये iron man के रोल को फर्दर प्रोसीड करने का एक रेफरेंस है जिसमें शायद हार्ली ही फ्यूचर मूवीज में iron man के कैरेक्टर को आगे प्ले करे। क्वेश्चन नंबर 12, क्या पास्ट में कुछ भी चेंज करने पर एक नई रियलिटी क्रिएट हो जाएगी? इस पर उन्होंने कहा, पास्ट में जो कुछ भी चेंज किया जाएगा उससे एक नई रियलिटी क्रिएट हो जाएगी जिसका मेन रियलिटी पर कोई भी इफेक्ट नहीं पड़ेगा। लाइक जैसे captain america ने पास्ट में जाकर जब पैगी से शादी की तो उससे एक नई रियलिटी क्रिएट हो गई। लोकी avengers 1 के टाइम से टेसरेक्ट लेकर भाग गया तो उससे भी एक नई रियलिटी क्रिएट हो गई। और 2014 के thanos को एंड गेम में मारने के कारण 2014 से ही एक और रियलिटी क्रिएट हुई जिसमें thanos होगा ही नहीं। लेकिन इन सब बातों का मेन रियलिटी यानी mcu की मेन कंटिन्यूटी पर कोई भी फर्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि जैसा hulk ने कहा, चाहे पास्ट में जो कुछ भी कर लो उससे उनका फ्यूचर चेंज नहीं होने वाला, बट पास्ट में जो चेंज हुआ होगा उसके बेसिस पर एक और नई रियलिटी क्रिएट हो जाएगी। तो गाइज ये थे वो क्वेश्चन जिनके आंसर Russo Brothers ने दिए थे। इसके अलावा और भी बहुत से ऐसे क्वेश्चन हैं जिनके आंसर अभी भी जानना बाकी हैं, जो टाइम के साथ साथ हमें मिल ही जाएंगे। अब जानने से पहले अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।